नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से एक और नए वीडियो में स्वागत है। साथियों, जैसा कि हम सभी जानते ही हैं कि जिनके पास राशन कार्ड होता है उनको सरकार के तरफ से मिलने वाले चावल हुआ, गेहूं हुआ, जो भी राशन प्रोवाइड कराती है सरकार, उनको आसानी से मिल जाता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका राशन कार्ड के लिस्ट में नाम है और उनको राशन नहीं मिलता है। क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि उनके पास में राशन कार्ड नहीं है। उनका राशन कार्ड के लिस्ट में नाम है, लेकिन उनका राशन कार्ड न होने के कारण से जब वे राशन डीलर के पास जाते हैं तो उनको राशन नहीं मिल पाती है। मैं आपको बता दूं कि राशन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको राशन कार्ड नंबर की ज़रूरत पड़ती है। राशन कार्ड नंबर आपको तभी मिलेगा जब आपका राशन कार्ड की लिस्ट आपके पास होगा या फिर आपका राशन कार्ड आपके पास होगा। तो राशन कार्ड नंबर अगर आपके पास नहीं है तो आपका राशन कार्ड डाउनलोड नहीं हो पाएगा और राशन कार्ड आपको कोटेदार देगा नहीं। तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि बिना राशन कार्ड नंबर के आप अपने आधार कार्ड नंबर से या आपके फैमिली में जितने मेंबर हैं उनमें से किसी का भी नाम अगर राशन कार्ड के लिस्ट में है तो उनका आधार नंबर से आप अपना डिजिटल राशन कार्ड कैसे डाउनलोड करेंगे। यहाँ पे मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप वीडियो में आगे बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपना आधार नंबर डालेंगे और डिजिटल राशन कार्ड आप डाउनलोड करके अपने मोबाइल में रख सकते हैं और उस राशन कार्ड के माध्यम से उस राशन कार्ड को दिखा करके डीलर से कैसे अपना राशन आप लेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दे और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मेरे फेसबुक पेज और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां जा कर के आप उसको भी फॉलो कर ले। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आधार नंबर से डिजिटल राशन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करनी है चलिए मैं आपको बताता हूँ। एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना है एम ई आर ए मेरा ration, R A T I O N मेरा राशन। टाइप करने के बाद आपको सर्च कर देना है। आपके सामने इस प्रकार से मेरा राशन एप्लीकेशन का इंटरफेस आ जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ से आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही आप इंस्टॉल करते हैं आपके फ़ोन में मेरा राशन एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाता है। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद यहाँ से आपको ओपन करना है। जैसे ही आप एप्लीकेशन को ओपन करते हैं फिर आपको यहाँ से अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। आपको बहुत से ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देता है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है आधार सीडिंग का।
आपको आधार सीडिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलता है, राशन कार्ड नंबर और यहाँ पे आधार कार्ड नंबर। तो आपको यहाँ से आधार नंबर को सिलेक्ट कर देना है। देन आपको आपके फैमिली में जितने लोगों का आधार नंबर राशन कार्ड से जुड़ चुका है उनमें से किसी भी एक व्यक्ति का या फिर राशन कार्ड का जो मेन मेंबर हैं उनके आधार नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है और यहाँ से सबमिट करना है। तो चलिए मैं एक आधार नंबर यहाँ पे डाल देता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद आपको यहाँ से सबमिट करना है। जैसे ही आप सबमिट करते हैं आपको कुछ सेकेंड वेट करना होगा। यहाँ पे ऑटोमेटिक आपके आधार कार्ड से आपके राशन कार्ड का डिटेल्स यहाँ पे डिटेक्ट करता है। आपको कुछ देर वेट करना होगा। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मेरा राशन कार्ड का यहाँ पे डिटेल्स आ चुका है। मेरे राशन कार्ड से जितने भी मेंबर का आधार जुड़ा हुआ है यहाँ पे उनका नाम शो करता है और यहाँ पे बताया जा रहा है कि जुड़ा है या नहीं। येस और नो का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई देता है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि राशन कार्ड नंबर आपको यहाँ पे दिखाई देता है। इस राशन कार्ड नंबर को आपको लिख लेना है या कॉपी कर लेना है। तो चलिए मैं इसको लिख लेता हूँ या कॉपी कर लेता हूँ।
अब आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में गूगल को ओपन करना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना है डिजी लॉकर। जैसे ही आप डिजी लॉकर टाइप करके सर्च करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको digi locker dot G O V dot in वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने डिजी लॉकर का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाता है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का साइट है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहां से भी आप इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। वेबसाइट पर आने के बाद आपको क्या करना है, अपने आधार कार्ड से डिजिटल राशन कार्ड को डाउनलोड करने के लिए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि राइट साइड कोने में आपको साइन इन का जो ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको लॉगिन करना होता है। अगर आप पहले से डिजी लॉकर का लॉगिन आईडी और पासवर्ड बना रखे हैं तो आप यहाँ पे लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करने के लिए आप यहाँ से मोबाइल नंबर या आधार नंबर इसमें डालेंगे। यहाँ पे छः डिजिट का जो पिन आपने बनाया था उस पिन को यहाँ पे डालेंगे और यहाँ से साइन इन करेंगे। या फिर यूजर आईडी से अगर आप लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पे यूजर नेम को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से यूजर नेम और छः अंक का पिन डालेंगे और यहाँ से साइन इन करेंगे। लेकिन अगर आप पहली बार इस वेबसाइट पर आए हैं तो आपको यहाँ पे साइन अप करना होगा। उसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि do not have an account sign up का जो ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस प्रकार से एक फॉर्म ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना फुल नाम डाल देना है जैसे आपके आधार कार्ड पर है। यहाँ से आपके आधार कार्ड पर जो डेट ऑफ बर्थ है उसको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ से आपको अपना डेट को सेलेक्ट करना है।
कैलेंडर के माध्यम से आप यहाँ से डेट को सेलेक्ट करें, यहाँ से मंथ को सेलेक्ट कर दे और यहाँ से ईयर को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका ईयर है यहाँ से सेलेक्ट कर ले। मैं यहाँ पे डेमो दिखाने के लिए आपको सेलेक्ट करके बता दिया। यहाँ से मेल फीमेल जो भी है यहाँ से आप सेलेक्ट कर दे। उसके बाद यहाँ पे आपको एक 10 अंक का मोबाइल नंबर डाल देना है। यहाँ पे 6 अंक का आपको पिन क्रिएट करना होगा। आप पिन में कुछ भी 6 अंक का क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से ईमेल आईडी है तो आप डाल दें, अन्यथा इसको आप छोड़ सकते हैं, ऑप्शनल है। यहाँ पे आपको अपना 12 अंक का आधार नंबर डालना है। यहाँ से आपको सबमिट कर देना है। ये सभी डिटेल्स भरने के बाद आप जैसे ही सबमिट करेंगे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है। मैं यहाँ पे पहले से ही अकाउंट क्रिएट कर चुका हूँ डिजी लॉकर का, तो मैं यहाँ पे डायरेक्टली लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने के लिए मैं साइन इन वाले पेज पर आ गया। यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर और 6 अंक का पिन डाल करके साइन इन करता हूँ। जैसे ही साइन इन पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपने जो मोबाइल नंबर डाला है उस पर एक ओटीपी गया है। उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में फिल करना है। ओटीपी को फिल करने के बाद फिर से आपको सबमिट कर देना है। अब आप डिजी लॉकर के साइट पर लॉगिन हो चुके हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि वेलकम टू योर नाम लिखा रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर आप यहाँ पे 3 लाइन का जो लेफ्ट साइड में ऑप्शन आपको दिखाई देता है, इस 3 लाइन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ से आपको सर्च डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको जो सर्च वाले ऑप्शन दिखाई देता है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको राशन कार्ड लिखना है। जैसे ही आप राशन कार्ड लिख करके और यहाँ से एंटर दबाएंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से तो लिस्ट आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि राशन कार्ड और उसके बाद आपका स्टेट का नाम यहाँ पे शो करता है। इस लिस्ट में आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिल जाता है राशन कार्ड। यहाँ पे Kerala, West Bengal, Himachal Pradesh, ration card department of food and consumer. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हर स्टेट का नाम आपको देखने को मिल जाता है। जो भी आपका स्टेट है यहाँ से आपको अपना स्टेट का नाम वाला देखना है। तो मैं बिहार से हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ration card food and consumer protection department Bihar यहाँ पे लिखा हुआ है। इसी प्रकार से आपको अपने स्टेट का देख लेना है। यहाँ पे राजस्थान, पंजाब, गोवा, सिक्किम, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, आसाम सभी जगह का मिल जाता है। तो मैं यहाँ पे बिहार वाला सेलेक्ट कर देता हूँ। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे अपने स्टेट का, उसके बाद आपके सामने इस प्रकार से पेज आएगा। यहाँ पे आपका नाम रहता है। यहाँ से आपको अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से सेलेक्ट कर दे। उसके बाद आपको यहाँ से अपना राशन कार्ड नंबर डालना है। जो राशन कार्ड नंबर आपने कॉपी करके या लिख करके रखा है उसको आप यहाँ पे डाल दें। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। डालने के बाद आपको यहाँ पे देखिए गेट डॉक्यूमेंट का जो ऑप्शन दिखाई देता है, गेट डॉक्यूमेंट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे बताया जा रहा है कि your request has been submitted, please wait confirmation. कुछ देर आपको वेट करने के लिए बताया जा रहा है, तो कुछ देर आपको वेट करना है।
अब आपके सामने यहाँ पे रिक्वेस्ट सक्सेसफुली का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो भी आपका डॉक्यूमेंट पहले से डिजी लॉकर में है उसका भी लिस्ट आएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लास्ट में मेरा यहाँ पे राशन कार्ड आ गया है। तो यहाँ पे राशन कार्ड मेरा आ गया है, मैं इसको कैसे डाउनलोड करूँगा? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि तीर का जो ऑप्शन दिखाई देता है, एरो वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, अब आपका राशन कार्ड डाउनलोड हो चुका है। यहाँ से आप पीडीएफ में इसको रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पीडीएफ लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपका राशन कार्ड ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि food and consumer protection department Patna Bihar, यहाँ पे आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसी का नाम रहेगा। यहाँ पे ration card number, ration card holder का नाम, माता पिता का नाम, एड्रेस रहता है। यहाँ पे डीलर का नाम भी रहता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि उस राशन कार्ड में जितने मेंबर है सभी का नाम यहाँ पे शो करता है। यहाँ पे जेंडर, उनका एज, यहाँ पे रिलेशनशिप शो करता है। तो कुछ इस प्रकार से आप अपने मोबाइल के माध्यम से ही आधार कार्ड नंबर से डिजिटल राशन कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। यह राशन कार्ड बिल्कुल वैलिड है। इस राशन कार्ड को अगर आप लेकर के जाते हैं डीलर के पास तो आपको 100% राशन मिलेगा ही।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे आप अपना आधार नंबर डाल करके डिजिटल राशन कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। इस प्रकार से आप अपना डिजिटल राशन कार्ड डाउनलोड करके और अपने राशन उठा सकते हैं। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल प्रश्न है तो आप कमेंट सेक्शन में जुड़ करके हमसे पूछ सकते हैं। चलिए मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।